matar mushroom ki sabji ऑलमोस्ट सभी को बहुत ज़्यादा पसंद होती है और ख़ास करके अगर ये सर्दियों में बनाया जाए, क्योंकि सर्दियों के टाइम पे एकदम फ्रेश मटर मिलता है, एकदम उसका जो टेस्ट होता है मीठा सा होता है, जिससे हमारी सब्ज़ी जो है और ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल मटर मशरूम की सब्ज़ी बनाना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Welcome to Manu Maharani kitchen. अगर आप चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिए, जिससे मेरी लेटेस्ट नोटिफिकेशन की जानकारी आपको मिलती रहे। तो चलिए matar mushroom बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पे तीन मीडियम साइज़ के टमाटर ले लिए हैं और दो मीडियम साइज़ के प्याज और पाँच से छः लहसुन की कलियाँ, तीन हरी मिर्च और एक टुकड़ा अदरक का। तो इनको हम रफली चॉप कर लेंगे। तो सबसे पहले मैं प्याज को कट कर लूँगी। तो प्याज को मैं यहाँ एकदम रफली कट कर रही हूँ। आप चाहें तो बारीक भी कट कर सकते हैं। तो प्याज मैंने अच्छे से कट कर लिए हैं। तो अब मैं टमाटर को भी रफली चॉप करूँगी। हरी मिर्च को भी कट कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक पैन पे वन टेबल स्पून ऑयल डाला है। अब ऑयल को गर्म होने देते हैं। अब इसमें ऐड कर देंगे प्याज। तो प्याज को अच्छे से स्टर कर लेंगे और प्याज को हमें हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक भुनना है, ज़्यादा हमें प्याज को नहीं भुनना। तो प्याज हमारा जो है हल्का ब्राउन हो चुका है। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी टमाटर, लहसुन और अदरक के टुकड़े और हरी मिर्च। इन सबको अच्छे से मिला लेंगे और इसके ऊपर हम नमक डाल देंगे, जिससे कि जो हमारा टमाटर है वो जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। अब मैं इसे लिड लगा के एक मिनट के लिए कुक होने के लिए रख दूंगी। तो मैंने यहाँ पे आधा किलो मटर ले लिया है, जिसे मैंने छिल के अच्छे से धो लिया है और यहाँ पे मैंने 250 ग्राम के करीब मशरूम लिया है। तो चलिए पहले मशरूम को धो लेते हैं। मशरूम को दो से तीन बार गर्म पानी में डाल के अच्छे से धो लीजिएगा, क्योंकि मशरूम में आपने देखा होगा कि एक चिपचिपा सा पन होता है, वो निकल जाएगा। तो इस तरीके से हाथों से हमें मसलते हुए मशरूम को धो लेना है। तो मैंने मशरूम को धो के अच्छे से ड्राई कर लिया है। अब हम इसे कट कर लेंगे। तो आप इस तरीके से भी कट कर सकते हैं। इसके चार पीस अब इस तरीके से बना सकते हैं, या आप इस तरीके से भी कट कर सकते हैं। ये देखिए, बीच में से कट लगाना है और इस तरीके से कट करना है। आपको जो भी इजी लगे आप उस तरीके से कट करिएगा। तो इस तरीके से मैं सारे मशरूम कट कर लूँगी।
तो यहाँ पे एक मिनट हो चुका है। तो टमाटर भी हमारे काफ़ी अच्छे से गल चुके हैं। तो बस इसको थोड़ी देर हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं, अभी बहुत ज़्यादा गर्म है। उसके बाद हम इसे ग्राइंड करेंगे। तो अब हम इसे ग्राइंडर जार में डाल के ग्राइंड कर लेंगे, इसका एक पेस्ट रेडी कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक फ़ाइन सा पेस्ट रेडी कर लिया है। तो आप देख सकते हैं इसका कितना नेचुरल कलर आया है। तो चलिए अब हम बनाते हैं matar mushroom. तो मैंने यहाँ पे वन टेबल स्पून ऑयल ऐड किया है। तो ऑयल को थोड़ा गर्म होने देते हैं। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे तेज़पत्ता और कुमीन सीड यानी कि जीरा। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी पेस्ट जो हमने रेडी किया था। इसको एक बार अच्छे से चला लेंगे। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे मसाले। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच dhaniya powder लिया है, आधा चम्मच haldi powder और आधा चम्मच लाल कश्मीरी मिर्च पाउडर। इन सबको अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे और लिड लगा के इसे हम एक मिनट के लिए अच्छे से भुनने के लिए रख देंगे। तो एक मिनट हो चुका है, मसाले हमारी काफ़ी अच्छे से भुन चुके हैं। तो ये देखिए इसका कितना नेचुरल से एकदम फाइन सा कलर आया है और साइड से हमारा जो ऑयल है वो भी रिलीज़ होने लगा है। इस पॉइंट पे यहाँ पे मैं ऐड करूँगी दो चम्मच फ्रेश क्रीम। आप इसकी जगह जो घर पे फ्रेश मलाई होती है उसे भी यूज़ कर सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें हम ऐड कर देंगे matar mushroom. इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ नमक। तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद मैं ऐड करूँगी एक चम्मच गरम मसाला। तो गरम मसाला ऐड करने से इसका जो टेस्ट है वो और ज़्यादा इन्हेंस हो जाएगा। इन सबको अच्छे से एक बार मिक्स करके चला लेंगे। और अब मैं ऐड करूँगी पानी। तो यहाँ पे पानी मैंने आधा कप करीब ऐड किया है। आपको जितनी ग्रेवी चाहिए आप उसके अकॉर्डिंग पानी इसमें ऐड करिएगा। तो बस अब हमें इसे चार से पाँच मिनट के लिए कुक होने के लिए रखना है। तो पाँच मिनट हो चुके हैं, तो चलिए चेक करते हैं। तो देखिए इसका कितना एक नेचुरल सा कलर आया है। तो चलिए एक बार हम चेक कर लेते हैं कि मटर हमारे अच्छे से गले हैं या नहीं। तो यहाँ पे इस तरीके से मटर को मैं प्रेस करके देखूंगी। तो ये देखिए मटर अच्छे से गल चुके हैं। और वैसे भी ठंडियों में जो मटर आते हैं वो ईजिली कुक हो जाते हैं, उसमें हमें ज़्यादा टाइम लगता नहीं है। तो बस अब ये रेडी है सर्व करने के लिए। तो चलिए हम सर्व कर लेंगे। तो लीजिए गाइस, हमारे एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल मटर मशरूम बनके रेडी हैं। तो गाइस आप भी इजीली घर पर एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल मटर मशरूम बना सकते हैं। तो चलिए अब मैं इसे धनिया से गार्निश कर लूँगी। तो मैंने यहाँ पे matar mushroom को कर लिया है सर्व। तो आप देख पा रहे होंगे जो इसका कलर है एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल है। तो कितनी ईजीली आप घर पे एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल मटर मशरूम बना सकते हैं। और ये रोटी, नान, चावल सभी के साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरे matar mushroom बनाने की रेसिपी पसंद आई होगी। तो जल्दी से वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं न्यू और इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। Till then bye bye, thank you for watching.